कहते हैं कि मानिक जिंदगी में आने वाले संकटों की पहले से ही सूचना दे देता है जैसे मोसम विभाग अपने बेस कीमती यंत्रों की साहिता से बता देता है कि कब कितनी वर्षा या तूफान कहां पर आ सकता है ठीक वेसे ही ठीक वेसे ही रतनों का राजा मानिक आने वाले संकटों की आपको पहले से ही सूचना दे देता है जैसरी किशना दोस्तों मैं हूँ नरेंद्र गरवाल और आप देख रहे हैं नरेंद्र गरवाल यूट्यूब चैनल तो आज इस वीडियो में हम आपके साथ मानिक की पूरी जानकारी शेयर करने जा रहे हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा कहीं ना कहीं ये वीडियो आपके लिए काफी उपयोगी साबित होगा तो आई ये शुरू करते हैं तो मानिक एक बहुमुल्य रत्न है जो बहुत खूब सूरत और अपनी और आकर्चित करने वाला होता है। मानिक को अंग्रेजी में रूबी कहा जाता है यदि हम मानिक को जोतिश की दर्ष्टी से देखें तो मानिक को सूर्य का रत्न माना गया है और सूर्य हमारी जिन्दगी का एक बेहद महत्पून अंग है बिना सूर्य के जीवन की कलपना भी नहीं की जा सकती है तो सूर्य हमार सूर्य हमारे ब्रमांड की आत्मा भी माना गया है मानिक के लाल गुलाबी रक्त वर्णी फीका गुलाबी इत्यादी रंगों में पाया जाता है तो चलिए सबसे पहले यह जानते हैं कि मानिक क्यों पहनना चाहिए मानिक को पहनने से हमें क्या फाइदा होने वाला है तो यद पूर करने में मदद करता है यह आपके मनोबल को बढ़ा कर आपके मन की शक्ति को मजबूत करता है और आपको एक निडर व्यक्ति बनाता है यदि वेवाहिक जीवन में परेसानिया आ रही है तो पती पतनी दोनों को जोड़े से मानिक पहनना चाहिए इससे बिगड़े खुसी प्रेम और सदभावना को बढ़ता है मानिक रत्न जीवन में नाम प्रसिधी लोग प्रियता देने वाला होता है मानिक से नीजी जीवन में रचनातमक और आहत में विश्वास उत्पन होता है यदि आप इंजिनिरिंग मेडिकल भू विज्ञान में दिल्चस्पी रखते हैं यदि आप वकील हैं नेता हैं कपड़ा व्यापरी हैं या फिर इस्टोक एक्सेंज में दलाली छेतर में काम करते हैं तो फिर आपको मानिक जरूर से पहनना चाहिए यदि आप व्यावसाई कर रहे हैं व्यापार कर रहे हैं और व्यापार में लगातार लगाता समस्याय आ रही है तो एक बार मानिक को जरूर आजमा कर देखिए क्योंकि मानिक के लिए कहा जाता है कि इस रत्न को पहनने से जीवन में भाग्य उद्य होता है और मानिक धन को चुम्बुक की भाती खींचता है मानिक कम रक्त चाप ऐ नियमित दिल की धड़कन या फिर धु राजनिती और उच्च कारेले या उच्च पदों में सफलता प्राप्त करने के लिए भी पहना जाता है तो यदि आप राजनिती के चहतर में काम करना चाहते हैं या फिर उच्च कारेले उच्च पदों में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं इस प्रकार की कोई परिक्सा से प्राप्त होने लगता है कहता है कि मानिक जिंदिगी में आने वाले संकटों की पहले से ही सूचना दे देता है तो कैसे कैसे मानिक आपको संकेत देता है चली आपको यह भी बता देता है यदि कोई व्यक्ति मानिक धारन करता है और वो गंभीर रूप से बिमार होने वाला तो मानिक इसका संकेत पहले से ही दे देता है मानिक का रंग यदी अपने आप ही फीका होने लगता है समझ लीजी कि कोई गंभिर बिमारी आपको आने वाली है यदी पती और पतनी से दोनों ही धारण करते हैं और यदी पतनी की बेवफई जागरुक होती है तो पति के द्वारा धारण किये जाने वाला मानिक्य का रंग फीका पढ़ जाता है ठीक इसके विपरित यदि पति बेविफाई करता है तो पतनी के द्वारा धारण किया गए मानिक्य का रंग फीका पढ़ने लगता है अब इसे कौन धारण कर सकता है जो तिस सास्तर के अनुसार मेश, मिथुन, कन्या, वरश्चिक, धनू, मीन लगन वाले जातक मानिक को धरन कर सकते हैं सूर्य के सुब इस्तिती होने पर वो मानिक पहन सकते हैं जिनकी रासी, लगन, सिंग, मेश, वरश्चिक, करकिया धनू है उनके लिए मानिक रतन, बेहद सांदार रतन है, बेहद सुब होता है अब आप ये पूछेंगे कि मानिक असली है या नकली, इसकी पहचान कैसे करें तो सुनिए, मानिक लाल गुलाबी रक्तवर्णी, फीका गुलाबी इत्यादी रंगों में ही पाया जाता है तो सबसे पहली पहचान तो यही है कि आप इसे इन रंगों से पहचान लीजिए अब इसे टेस्ट करने का सबसे सरल तरीका यह है कि आप थोड़ा सा दूद लीजिए और दूद में मानिक को डाल दीजिए यदि मानिक असली होगा तो दूद का रंग गुलाबी दिखाई देने लगेगा मानिक को काज के बरतन में रखिए और देखिए बरतन के चारो और हलकी किरन निकल रही है या नहीं निकल रही है यदि बरतन के चारो और हलकी हलकी किरन दिखाई दे रही है तो समझ लीजे कि मानिक असली है मानिक को कैसे धारण किया जाता है तो 3-6 के मानिक को आप सोने या फिर चांदी की अंगुटी में धारण कर सकते है मानिक को दाए हाथ की रिंग फिंगर या फिर अनामिका अंगुली में भी पहना जा सकता है मानिक को पहनने से पहले इसे सुद्ध करना अभिमंत्रित करना एक्टिवेट करना जरूरी होता है तब ही वो अपना पूरा फल देता है चुँकि मानिक सूर्य का रत्न माना गया है अते इसे धारन करने से पहले सूर्य देव की अराधना या पूजा की जाती है तो मानिक को एक्टिवेट करने के लिए मानिक की अंगोटी को सहद और पानी में मिलाकर लगबग आदा घंटे के लिए रख दीजिए फिर इसे साप पानी से गंगा जल से धो लीजिए और फिर इसे एक लाल रंग के वस्तर पर रख कर सूर्य देव की पूजा कीजिए मंत्र आपको इसकी ग्यारा माला आपको जाब करनी है ये कारिया आप सुक लपक्स के किसी भी रविवार के दिन कर सकता हैं सुबह 9 बच कर 15 मिनट से 11 बज़े की बीच में आपको ये काम कर लेना चाहिए अभिमंतृत करने के तुरंत बाद आप इसे धारन कर सकते हैं मानिक को आप मोती के साथ पहन सकते हैं पुकराच के साथ भी पहन सकते हैं मानिक के साथ मुंगा भी पहना जा सकता है लेकिन दोस्तों ध्यान रखिए मानिक को कभी भी नीलम और गोमेत के साथ नहीं पहनना चाहिए यदि आप मानिक को नीलम या गोमेत के साथ पहन लेते हैं तो फिर इसके भयंकर विपरित प्रभाव भी आपको देखने को मिल सकते हैं बस मानिक का यही सबसे बड़ा नुकसान है कि गलती से भी आप इसे नीलम और गोमेत के साथ मत पहनिये तो मानिक एक चमतकारी रतन है जो आपके जीवन में कायरता को डर को भै को समाप्ट करता है आपके वेवाहिक जीवन को मधूर बनाता है यदि आप नोकरी में उच्च पद्द चाहते हैं तो मानिक आपकी साहिता कर सकता है यदि आप व्यापार में लगातार ऐस अफल हो रहे हैं तो मानिक आपकी साहिता कर सकता है क्योंकि व्यापार में सफल होने के लिए मानिक आपके वो उर्जा देता है और धन को अकरसित करता है तो आप भी मानिक पहन कर देख सकते हैं आजमा कर देख सकते हैं यदि आपकी रासी लगन मानिक के अनुरूप है और अब सबसे बड़ी परेसानी यह है कि मानिक हम कहां से खरीद है तो मानिक आप अपने इस्थानिय बजार में किसी प्रतिष्टित दुकान से खरीद सकते हैं जो लोग रासी रतन रखते हैं, प्रतिष्टित दुकान है, तो आप अपने इस्थानिय बजार से खरीज सकते हैं, या फिर आप ऑञिन बजार से घर बेटे ही मानिक खरीज सकते हैं, बहुत सरी वेब साइटस पर मानिक ऑउनलाइन उपलब्द है, यादि आप ऑञिन बजा से भी इसे खरीद सकते हैं यदि आप उनलाइन बजार से मानिक खरीदने जा रहे हैं तो आपको एक सलहा दी जाती है कि आप आवस क्रूप से यह देख लीजिए कि उसके रीवियू कैसे हैं तो नीचे जाकर आप वेबसाइट पर रिवियू आवस्य देखिए कि लोगों को क सकता नहीं पड़े तो बस इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं तो दोस्तों यह वीडियो यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो यूस्पुल लगी हो तो करपिया लाइक के बटन पर लाइक के बटन पर जरूर क्लिक कीजिए और यदि आपने हमारा यह चैनल कर लिए क्योंकि इस चैनल पर क्योंकि इस चैनल पर हम लेकर आते हैं आपके लिए तरह तरह की धार्मिक जानकारिया हम रेमेडिज हम टिप्स और टेक्निकल नोलेज तो सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियो की अपलोड लगातार निरंतर मिलती रहेगी त तो एक नया वीडियो एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त नरैंदर अगरवाल फिर मिलूंगा तब तक के लिए इस्टा हेल्द इस्टा हैपी थैंक्यों फॉर वाचिंग माई वीडियो थैंक्स जैस्चिरी राम जै हनुमान